साथियों, हेलो दोस्तों, हेलो मेरी प्यारी सिस्टर। आज की इस वीडियो में एक बार आपके सामने पुनः मैं आ चुका हूं BTSC ANM 10709 के रिगार्डिंग सभी अपडेट पहुंचाने के लिए। अब हम लोग बात करेंगे कि ये BTSC 10709 ANM का क्या होगा। यहाँ पर सब लोग अपनी मांग को भी शुरू कर चुके हैं कि मेरा ये अधिकार है, ये मेरे अधिकार को दे दीजिए। सभी स्टूडेंटों का अलग-अलग यहाँ पर राय भी आ रहे हैं, सभी का अलग-अलग कमेंट भी आ रहा है कि सर यहाँ पर उसी नियमावली पर इसको काउंसलिंग को ले लिया जाए। बहुत सारे कैंडिडेट ये भी कमेंट कर रहे हैं कि नहीं सर, एग्ज़ाम करा करके यहाँ पर नई वैकेंसी को, इस वैकेंसी को क्लियर किया जाए। आखिर क्या होंगे। दूसरी बात, बीटीएससी अभी तक नोटिस क्यों नहीं जारी कर रहे हैं कुछ भी चीज़ का, चाहे वो काउंसलिंग के रिगार्डिंग हो या चाहे वो एग्ज़ाम लेने के बारे में सोच रहे हैं, कुछ भी एक यथास्थिति होता है ना कि BTSC ANM के अंतर्गत ये कार्य यहाँ तक चल रही है, तो क्या कार्य चल रही है, कुछ भी यहाँ पर जानकारी इनको देना चाहिए, क्योंकि इससे ही विद्यार्थी में असमंजस बैठा हुआ है। और भी मन में कुछ कुछ यहाँ पर प्रश्न आते हैं, ना तो वो बढ़िया से पढ़ पाते हैं, ना वो बढ़िया से कुछ कर पा रहे हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा बीटीएससी को भी यहाँ पर क्लियर करनी चाहिए, क्योंकि ANM की वैकेंसी बीटीएससी के अंदर ही है, उन्हीं के द्वारा क्लियर किया जाना है, टेक्निकल वैकेंसी है और उन्हीं के द्वारा क्लियर किया जाना है। तो यथास्थिति क्या है ANM वैकेंसी की, इनको थोड़ा सा ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से पब्लिक कर देना चाहिए। अब ये पब्लिक जब हो जाते तो सभी को थोड़ा सा यहाँ पर जानकारी अपडेट तो मिल जाता, तो ये भी बात यहाँ पर सोचना चाहिए। ये भी बात के बारे में थोड़ा सा बातचीत करेंगे। पूरे डिटेल्स जानकारी आपको इस वीडियो में मैं देने के लिए आया हूँ, तो वीडियो को अंत तक आप लोग बने रहिएगा और आप अपनी विचार को भी एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा। चलिए वीडियो को और आगे करते आप लोग देखिए, बिहार विधानसभा जब सत्र चल रहे थे तो सत्र में जो प्रश्न पूछा गया वो तो गलत नहीं हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर माननीय मंत्री जी को खुद जवाब देने होते हैं, उनके विभाग की तरफ से जवाब देने होते हैं, सभी वहाँ पर माननीय सदस्य, विधायक सदस्य उपस्थित होते हैं, वहाँ पर माननीय अध्यक्ष महोदय के बीच में सारे चीज़ होते हैं। तो इसी बिहार विधानसभा के जब सप्तदशः बिहार विधानसभा सत्र चल रहे थे तो यहाँ पर उत्तर जब प्रश्न पूछा गया तो उसको यहाँ पर उत्तर दिया गया। विभाग के नाम स्वास्थ्य विभाग की तरफ से तारांकित प्रश्न किया गया था। प्रश्न की संख्या भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 755 नंबर में। और जो माननीय सदस्य थे श्री सुदामा प्रसाद जी, इनके द्वारा ये प्रश्न पूछा गया। अब ये प्रश्न क्या है आप लोग देखे होंगे, नहीं तो मैं आपको दिखा देता हूँ। क्लियर लिखा हुआ है, क्लियर लिखा हुआ है, पत्रांक सोलह बत्तीस दिनांक छब्बीस चार दो हज़ार बाईस द्वारा ANM 10,709 पदों पर नियुक्ति इसके लिए विज्ञापन संख्या सात सात दो हज़ार बाईस के आलोक में नियुक्ति हेतु चयन समिति द्वारा मेधा सूची से कराने का बिहार सरकार द्वारा निर्णय लिया गया था। सही बात है, सात दो हज़ार बाईस दस हज़ार सात सौ नौ वैकेंसी को निकाला गया था, ये प्रश्न पूछ रहे हैं। और इनमें काउंसलिंग भी हो गया था, जिसमें सभी प्रक्रिया पूरी होने के उपरांत सभी छात्राएं अपने नियुक्ति पत्र के इंतजार में थी। सही बात है, किंतु बिहार सरकार के द्वारा परीक्षा के आधार पर नियुक्ति करने का निर्णय लिया गया। यदि उपयुक्त खंडों का उत्तर स्वीकारात्मक है तो क्या विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस के सभी छात्रों को तैयार मेधा सूची के आधार पर नियुक्ति कराने का विचार रखती हैं? हाँ तो कब तक, नहीं तो क्यों? ये प्रश्न पूछे हैं माननीय सदस्य जी। किन से किन से प्रश्न पूछे हैं? तो माननीय मंत्री जी से। अब मंत्री जी ही ना सब कुछ करेंगे, माननीय मंत्री जी स्वास्थ्य विभाग से ये प्रश्न पूछे हैं। सब कुछ स्पष्ट है और ये वेबसाइट पर भी है, बिहार विधानसभा के वेबसाइट पर भी है, मैं उसी वेबसाइट पर से लिया हूँ, आप लोग भी जा कर के देख सकते हैं। अब इसमें जो आंसर आया वो क्लियर क्या आंसर आया है, दो हज़ार अठारह नियमावली को जो नियमावली है उसको क्या किया गया यहाँ पर एक छः दो हज़ार तेईस द्वारा बिहार महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता ऑक्सिलरी नर्स मिडवाइफरी नियमावली 2023 निर्गत किया गया। यानी 2018 जो नियमावली है उसको यहाँ पर हटा करके 2023 नियमावली निर्गत कर दिया गया। अब 2023 नियमावली में आठ दो कंडिका है, उसमें प्रतियोगिता परीक्षा में प्राप्त प्राप्तांकों के 60 अंक निर्धारित किया गया है, ये चीज़ यहाँ पर बताया गया है। साथ ही उपयुक्त के आलोक में निदेशालय पत्रांक नौ सौ बत्तीस छः दिनांक बारह छः दो हज़ार तेईस द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस ANM के चयन हेतु प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन कर अनुशंसा भेजने का अनुरोध किया गया है। यानी कि ये कह रहे हैं कि 2023 नियमावली लाया गया और इसी 23 नियमावली के अंतर्गत परीक्षा लेने के प्रावधान कर दिया गया और इसी के द्वारा सात दो हज़ार बाईस के लिए विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस के लिए प्रतियोगिता परीक्षा का आयोजन करके अनुशंसा भेजने का अनुरोध किया गया है बीटीएससी से। अब ये बीटीएससी से अनुरोध किया गया कि आप इनको एग्जाम लेकर के यहाँ पर कीजिए। अब जब ये नोटिस बीटीएससी को भेज दिया गया, इस नोटिस के अकॉर्डिंग, इस नोटिस के अकॉर्डिंग और यहाँ पर अनुरोध किया गया तो बीटीएससी के पास तो पहुँचे ही पहुँचे होंगे क्योंकि इसमें स्पष्ट लिखा हुआ। अब जब बीटीएससी के पास पहुँचा और ये नोटिस जब सभी स्टूडेंटों के पास पहुँच रहे हैं तो अब यहाँ पर सभी के मन में तो प्रश्न वाजिब है, आएंगे ही आएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर जो बात करेंगे तो काउंसलिंग की प्रक्रिया यहाँ पर होने वाली थी। क्यों काउंसलिंग की प्रक्रिया होने वाली थी? इसी बीच ये नियम चेंज हो रहा है। अब सभी के मन में यहाँ पर आ गए कि अब परीक्षा होंगे, परीक्षा होंगे, तो इस जो डॉट है इस डॉट को हम रिक्वेस्ट करेंगे बीटीएससी से, कम से कम आप क्लियर कर दीजिए वहाँ से कि क्या काउंसलिंग होना चाहिए या काउंसलिंग लेकर के करेंगे या फिर परीक्षा है नहीं है क्या है, उसको क्लियर कर दीजिए। अगर ऐसा नहीं होते हैं तो विद्यार्थी को यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें होते हैं। अभी रोज़ दिन की तरफ देखिए, एक दो दिन पहले यहाँ पर ये ANM सिस्टर जितनी भी है सब लोग मांग करने के लिए किया गया है, क्या था कि जल्दी से काउंसलिंग करवाइए। बिल्कुल सही बात है, मांग ये लोग कर रहे हैं। दूसरी तरफ क्योंकि यहाँ पर न्यूज़ पेपर के माध्यम से जो अभी नोटिस दिखा है उसके माध्यम से परीक्षा का बातचीत चल रहा है, बातचीत चल रहा है, अनुरोध किया गया है, नोटिस यहाँ पर जारी नहीं किया गया है, नोटिस अभी तक बीटीएससी के द्वारा जारी नहीं किया गया है, अनुरोध किया गया उसके अकॉर्डिंग नोटिस जारी नहीं किया गया। अब जब तक बीटीएससी नोटिस जारी नहीं कर देते हैं तब तक हम लोग को इंतजार तो करना ही पड़ेगा। इंतजार करने का मतलब क्या, अगर नोटिस जारी नहीं कर रहे हैं इसका मतलब क्या कि आप काउंसलिंग लेंगे, आप काउंसलिंग लेंगे। जब आप काउंसलिंग लेंगे ही तो आप जल्दी से कुछ ना कुछ नोटिस निकाल दीजिए कि काउंसलिंग कब होंगे, काउंसलिंग की क्या प्रोसेस रहेगा, कुछ ना कुछ यथास्थिति डिपार्टमेंट को बता देनी चाहिए, है ना, ये चीज़ है। अब आए दिन अगर आप लोग देखिएगा तो ये पेपर के माध्यम से ये यहाँ पर आया था मेरे पास, इसमें क्या लिखा हुआ है कि ANM बहाली का लिखित परीक्षा का किया विरोध, यानी ये जो नियम बनाया गया है इसमें लिखित परीक्षा का इसको यहाँ पर विरोध कर दिया जा रहा है। इसके लिए यहाँ पर अगर बात करिएगा, इसके लिए बात करिएगा तो ANM की लिखित परीक्षा लेने का क्या तर्क है। संघ की अध्यक्ष रेणु कुमारी ने बताया कि बीटीएससी के 2022 में जो विज्ञापन निकला था उसमें अंक आधारित काउंसलिंग के आधार पर नियुक्ति की बात कही गई थी। आयोग द्वारा स्क्रूटनी कर लिया गया और काउंसलिंग कर मेरिट लिस्ट जारी करना था, लेकिन स्वास्थ्य विभाग काउंसलिंग की तिथि घोषित करने के बजाय अब नए सिरे से लिखित परीक्षा करने की विचार कर रही है। अब ये विचार कर रही है। साथ ही इनके लिए यहाँ पर उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव जी को पत्र भी भेजा गया है और इस पत्र के माध्यम से ये लोग अपनी सभी बातें यहाँ पर कहे हैं। अब साथियों यहाँ पर विचार करने वाली बात होगा कि ये आखिर कब तक क्या होगा। चूँकि अगर यहाँ पर मान लेते हैं कि काउंसलिंग नहीं कराते हैं, काउंसलिंग नहीं कराते तो परीक्षा लेते हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर कोर्ट का भी शरण ले सकते हैं, हाई कोर्ट का भी शरण ले सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट अपनी मांग को लेकर के यहाँ पर विरोध भी कर रहे हैं, तो इसमें स्टूडेंट को ही सब तरह से घाटा है। इसी को लेकर के सरकार को थोड़ा सा यहाँ पर इन चीज़ों को बढ़िया से क्लियर कर देना चाहिए। और, और इसमें तो काउंसलिंग होता तो बेहतर हो जाता, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लेट हो रहा है। एक साल पहले से ये प्रक्रिया लेट हो गया, अब नए तरीके से सब कुछ करेंगे तो और भी ज़्यादा लेट होंगे, ये तो बिल्कुल सही बात है। दूसरी तरफ एक और पेपर कटिंग यहाँ पर देखिएगा, पेपर में भी दिया था। वैसे ये पेपर की बातें हैं कि दस हज़ार सा-, दस हज़ार ANM की होगी नियुक्ति, विभाग तैयार कर रहा है प्रश्न का पैटर्न। अब ये किस दस हज़ार का बात हो रहा है, इसमें स्पष्ट क्लियर नहीं है। बीटीएससी के माध्यम से करेंगे तो ये तो सही बात है, नियमावली में ही लिखा है बीटीएससी के माध्यम से होगा, लेकिन ये दस हज़ार किसके लिए, क्या विज्ञापन संख्या सात दो हज़ार बाईस की बात हो रहा है, जिसमें दो हज़ार, जिसमें दस हज़ार सात सौ नौ का जिक्र किया गया है, या फिर ये अलग से वैकेंसी है, इस पर भी थोड़ा सा हम लोग को सोचना होगा क्योंकि इसमें क्लियर नहीं है। और अभी मामला क्या है दस हज़ार सात सौ नौ का, तो बहुत सारे स्टूडेंट के मन में डायरेक्ट प्रश्न उठते हैं कि दस हज़ार सात सौ नौ का वैकेंसी ही होगा ये दस हज़ार वाला, लेकिन इसमें कहीं पर क्लियर कुछ भी नहीं लिखा है। चलिए आपको ये सारी जानकारी था, अब ये सब कुछ बातें हैं, ये सब कुछ यहाँ पर देखने वाली बात है। अब यहाँ पर मैं एक बार पुनः रिक्वेस्ट कर लेता हूँ सरकार से, डिपार्टमेंट से कि बीटीएससी से मैं पहले रिक्वेस्ट करूँगा कि BTSC anm का क्या यथास्थिति है, क्या अभी चल रहा है, इसके रिगार्डिंग कोई न कोई आप एक ऑफिशियल नोटिस जारी कर दीजिए, जिससे स्टूडेंट को, सभी ANM सिस्टर को कुछ न कुछ यहाँ पर जानकारी मिलेंगे। और उम्मीद रहेगा कि वैकेंसी पुरानी है तो काउंसलिंग के बेसिस पर होता तो बेटर होता। बाकी आगे के लिए जो नया नियमावली बना हुआ है, जो नया नियमावली बना है 2023 में, तो आप लोग देखे होंगे उसमें परीक्षा का प्रावधान है, परीक्षा का प्रावधान है। तो अब जो कोई भी वैकेंसी आएंगे, अब कोई भी वैकेंसी आएंगे आगे सुन लीजिए गौर करके, फिर आप लोग उल्टा मत समझ लीजिएगा। कोई भी न्यू वैकेंसी आएंगे तो उसमें तो परीक्षा होना निश्चित है, तय है, ये बात समझ लीजिए, ठीक है। बाकी इस वैकेंसी पर क्या विचार रखती है, यहाँ पर अभी तक कुछ फाइनल डिसीजन नहीं आया। अब जो भी जानकारी आएंगे मैं आपको अपडेट दूंगा। लेकिन प्यारी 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 सिस्टर, आप लोग न्यू वैकेंसी जब, जब भी आएंगे तो परीक्षा होगा, आप लोग बिल्कुल रूप से तैयारी यहाँ पर करते रहिए। तैयारी मेरे यहाँ भी यहाँ पर तैयारी करवाए जाते हैं। अगर आप लोग तैयारी करना चाहती हो तो स्क्रीन पर नंबर दिख रहा है, आप लोग तैयारी कर सकती हो। ANM का नोट्स लेकर भी पढ़ सकती हो आगे आने वाली हर एक वैकेंसी के लिए, ठीक है। तो आपको अच्छा लगे तो क्लास ज्वाइन कर सकती हो। डिटेल्स के लिए स्क्रीन पर नंबर है, आप लोग मैसेज करके व्हाट्सएप पर पूरी जानकारी यहाँ पर क्लास के बारे में, नोट्स के बारे में जानकारी ले सकती हो। चलिए आज की इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। अच्छा लगा होगा या फिर जो भी विचार हो आप कमेंट जरूर करिएगा। Thank you.